हालो और गूड मॉनिंग तो आप सभी लोग का विलकॉम आज के सेस्टंब में पिछले दो सेसंस हमने बॉइस के देखे हैं उसमें हमने वह गया देखा है कि वोइस होता क्या है और कैसे हम लोग टेंज और में देखी थी कि तेंज कितने होते हैं एक्टिव भैस में और उसक तो आज के सामने हैं कुछ प्रिवियर से को ले करके आप देख रहे हैं कि यहां पर हमने लिखा है यह कौन-कौन से साल में किस-किस एक जामने में पूछेगा है तो आज के सेसं में हम लोग देखेंगे कि टेंस और वाइस से रिलेटेड किस तरह से पुछे जाते हैं और क्या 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 क्य इसको बनाने का सीन, बहुत आसान तरीक हम नोगों ने सीखा था, कि इसको कैसे बनाएंगे, इसको बनाने में कोई जन्जट नहीं है, हमने बताया था कि पहले object को subject बना लेना है, तो सब्जेक्ट मना लेंगे तो क्या हो जाएगा फुड उसके बाद हम बताये थे कि इसमें एक जिलरी भर्व रही है लेकिन चुकी यह 10th प्रजेंट कहा है यसलिए हम लोग या तो इजी लेंगे या आयम लेंगे या आर लेंगे और उसमें देखें तो सब्जेक्ट हमारा पूड है जो कि सिंगुलर है तो इसमें आयम और आर नहीं ले सकते है तो क्या ले लेंगे इजले लेंगे इजले लिए यह हो गया उसके बाद हमने आपको बाद आया था बेसिक रूल में जेनरल रूल याड़ करिए कि हम लोग में भर्व को भीत्रीम बदल देंगे लेकि इसलिए इसका हम यह पर लिखेंगे अब देखें तो में बदल देना है तो क्या हो जागा तो cooked का हो जाएगा cooked और तब जाके क्या करना है तो लगा देना है by और उसके बाद जो हमारा subject है उसको object में बदल देना है तो c का objective case क्या होगा तो objective case हो जाएगा हर आराम से बन गया हमारा question तो इस तरीके से बहुत ही आसान होता है बस आपको थोड़ा सा ध्यान देने की जोर्थ है बिल्कुल घबराना नहीं है और साथी की साथी चीज़ा हम लोग सीख जाएगा दूसरा example देखे है दूसरा question तो यह आप देखें CGL 2017 में पुछा गया है और इसको पुछा गया है उसका अबजेक्स से लेटेट कुछ चीज़े दी गई है ठीक है ना तो उसे हमको मतब नहीं है यह subject, verb और object तो हमने देखा कि यह subject भीवन object यानि कि यह tense में किसमें है simple present tense में यानि कि present in different tense में और जब present in different tense में है तो इसको बनाना तो हम पाता है क्या करना है तो पहले object को subject बनाना है तो हमारा क्या है computer से computer से बना लेगी हमने बना लिया subject और subject बनाने के बाद आपको मालूम है कि या तो हमको is का use करना है या और का use करना है आम का use करना है लेकिन हाँ पर subject जो हमारा है वो है plural और plural है तो क्या हो जाएगा और हो जाएगा ठीक है ना क्योंकि आपको मालूम है कि परजेंट इंडिफिक्टर से एक लिए वड़ नहीं है हमको लेना है इस में से चुकी सब्देक्ट हमारा क्या है प्लूरल क्या लेंगे अब हम देखें सुरी उसके बाद क्या करना है तो भीधरी किसका बनेगा यूज का समारा क्या हो जाएगा यूजiors कम्प्यूटर्स आर यूज्ट उसके बाद क्या करना है बाई उसका अब्जेक्ट ऑबजेक्ट बने जो सुब्जेक्ट हो जाएगा फिपूल और जो बचा हुआ है उसको लिख देंगे और various purposes बन गया हमारा दुशारा question तो इसी तरह से आराम से जो चीज़ें हमने सीखी है, जो structure हमने सीखा है वस उसी पर put कर देना है हमारा बारी बाज़े से जो जी चहां पर आता है उसको fill कर देना है और बिल्कुल आसानी से बन जाए अबरा question कर रहा है कि the carpenter is making furniture अब इसको देखे है तो यहाँ पुछा गया CGL 2017 में, इसको भी पुछा गया है the carpenter is making furniture अब आप देखे हैं, तो carpenter subject है एक जिलेदी भर्व हो गया यह main भर्व हो गया भीफोर के form में और यह object हो गया और यह structure किस टेंस का है आपको simple सा मालूम है कि यह जो है हमारा present continuous टेंस का है जिसको हम present info fact टेंस भी कहते है और जब present continuous का है इसको बना देंगे, बनाने में क्या करना है तो आपको बताया गया है कुछ नहीं करना है बस पहले क्या करना है कि object को subject बनाना है तो हमारा क्या बन जाएगा तो यह बन जाएगा furniture बन गया subject अब हम देखें तो यहाँ पर एक जिज़ोई भर्व है हम को अलक से लेने की जोट नहीं है अब यहाँ पर देखें तो furniture singular होता है तो यह इज ही हो जाएगा इज हम लगा देंगे अब उसके बाद क्या करना है हमने आपको बताया था कि main भर्व तो हमारा भीत्री में बतल जाएगा और जब main भर्व भीत्री में बतल जाएगा तो चुकि continuous tense है तो continuity बनाने के लिए हम को ing चाहिए इसलिए ing लगाने के लिए क्या करेंगे तो इसमें अपने तरब से एक वर्व ले लेंगे और वह क्या होगा बींग और उसके बाद इस main भर्व को बदल देना है किसमें भीत्री में हो जाएगा make का made by उसके बाद जो subject है उधा जाकर object होन जाएगा तो क्या हो जाएगा तो कार्पिंटर इस तरी के से हमने बना लिया आप देख रहे हैं कि सभी के सभी previous examination previous examination पुछाई के question है और कितने आसानी से हम लोग बना ले रहे हैं तो बाकि सारी चीज़े भी बन जाएगी कि बस आप इसको चीज़ों को समझते चलेंगे अगला है चौधा करा कि an American scientist has won the Nobel Prize for Physics तो आप देख रहे हैं कि अभी CGL के 17 में पुछा गया question है और यह कौन साटेंस है तो इसमें subject has B3 object और यह किसका structure होता है तो यह होता है present perfectence का बनाना होता है तो कैसे बनाते हैं आपको मालूम है पहले हम लोग क्या करेंगे पहले object लेंगे और object हमारा क्या है the Nobel Prize तो हम यहां से लेंगे the Nobel Prize for physics क्यों हो गया the Nobel Prize for physics यह बनके subject अब इसके बाद हमको एक्जिलीर भर लेना है इसमें दिया है हमको लोग से लेने की जोड़त नहीं है तो क्या हो जाएगा है अब हमने आपको बताया था याद करिए कि जब भी continuous tense आएगा तो अपने से पैसी में जोड़ना है being perfect में और उसके बाद model भर में तो यह perfect tense है तो क्या जोड़ा जाएगा क्या हो जाएगा by an American scientist तो इस तरीके से हम लोगों ने देखा कि हमारा passive बन चुका है अगला question की तरफ हम बढ़े है तो कर रहा है the painter painted the entire bungalow ठीक है कि यह तो subject है इसमें तो बीटू आ गया है और subject प्लस भीटू object जो होता है past indefinitence का structure होता है और आप देख रहे हैं तो इसको बना लेंगे बिल्कुल आसान है क्या करना है तो हमने देखा था कि इसको पहले object को subject बनाएंगे तो क्या हो जाएगा the entire bungalow यह बन गया subject और अब देखें तो यह past indefinite है इसमें भी एक जिली भर्ब नहीं है लेकिन चुकि यह past का है इसलिए past का form लेंगे और past का verb क्या होता है वाज यह वर्ब चुकि हमारा यह subject singular है इसलिए क्या लिय लिय जाएगा अब क्या करना है तो main verb को भीत्री ही बदल देना है तो painted भीटू है इसका भीत्री भी printed ही होता है तो क्या हो जाएगा Painted by the Carpenter यह होगी आपका इस तरह से आगे देखें अगला question कहा गया है कि he completed the story on time अगर इसको ध्यान से देखें तो subject v2 object अब देख रहे हैं कि subject v2 object और यह भी किसका है यह भी past indefinite tense का है तो बिल्कुल इसी तरह से बना लेंगे क्या करना है तो पहले object को subject बनाएंगे तो object हमारा है स्टोरी क्या बन गया subject चुकि यह similar है तो इसमें भी एक गीत्री रुप नहीं है तो क्या हो जाएगा completed the story was completed by him on time ठीक है न तो इस तरीके से हम लोग बना लिए यह हमारा छठा था सात्यों की बात करें तो सात्यों कह रहा है कि the laborers were digging a canal तो आप देख रहे हैं कि subject were before object और यह structure किसका है तो subject के बाद was war plus before यह तो past continuous होता है यह past continuous है बना लेंगे आदाम से इसको कुछ नहीं करना है पहले क्या करना है subject बनाना है object को object हमारा channel है ठीक है अब आप देखें तो इसके बाद क्या करना है तो हमको ले ले अब एक जिलेरी भर्व यहां पर war है लेकिन यहां पर आप देख रहे हैं कि यह तो singular है तो singular है तो war ना हो करके क्या हो जाएगा पाज हो जाएगा अब यहां पर देख रहे हैं यह तो continuous tense है पास्ट का तो continuous tense कभी भी हो हमको being तो लगाना पड़ेगा लगा देंगे being dug by और उसके बाद करके subject हो जाएगा इहरा आएगा तो object हो जाएगा था leverage बन गया अब अगला question को देखें है अगला question का रहा है कि I had drawn this picture या दिल्ली पुलीस SI तो है सत्रा में पुछा गया question है और आप देख रहे हैं कि हाँ पर का रहा है subject हैट V3 object और subject हैट V3 object जो होता है वो past perfect tense का होता है तो कोई दिकत नहीं है जैसे हम लोग आगी जद बना रहे है इसको भी बना लेंगे तो पहले क्या करना है object को बनाना है subject तो इस picture हो जाएगा इस picture अब यहाँ पर हमको लेना है और पर्फेक्टेंस में सबसे अची बाती है कि हमको अलग से भार्व की चेंज करने की जदत नहीं होती जो दिया है उसी कर देना है तो हैड होगा क्यूंकि हैड सभी subject के साथ आजाता है तो इस picture हैड और चुकि अब पर्फेक्टेंस है और अब्जेक्ट के रूप में आई का क्या हो जाता है बन गया question next question में कर रहा है कि I will write an essay अब आप देखें तो इसमें कर रहा है कि I will write an essay I will be one याण कि subject will be one object और यह structure किसका है तो यहाँ future indefinite trends का जिसको simple future trends भी करते हैं और इसको बनाना तो और असान है क्या असान है तो असान यह है कि इसको बनाएंगे तो पहले क्या कर देंगे आप देख रहे हैं कि इसको बनाने के पहले subject लिखेंगे तो subject हमारा क्या बनेगा इससे बन जाएगा subject and essay अब इसके एक बाद सिन से सबसograph मौडल हमें इसा है कि अतने बाद मीवन लेता है और तुमकि यहाँ पर में भब तो add लिखने बहुत हो जाएगा इसलिए भीवन के रुपम को भी का प्रयोग करना पूड़ेगा तो अब क्या करेंगे अब भी ठी लिखना है तो क्या हो जाएगा रीटेन रीटेन वाई और इधर का जो सब्जेक्ट है और अब्जेक्ट होगा तो मी जो होगा वह आपका फूल थेसिस बाई डिखमबर या चेसल सब्जेक्ट है वह जो है अब देखे तो सब्जेक्ट अगय बीधरी अबजेक्ट यह कैसा structure है तो हमारा future perfected का है क्योंकि future कि फूलenne सिस को ओगा उसके बाद क्या करना है भब लेना है तो इसके कोपी को जाएगा वीड हो जाएगा है अब यहां पर बुखना है क्योंकि perfect एंस है इसके बाद क्या करना है तो भी 3 भी 3 तो मुंको दिया हुआ है और अंग से लिखने के ज्ज़नत नहीं है तो क्या हो जाएगा उसके बाद जो बच्षरी चीज़ा है उसको जोड़ देंगे by December व्यक्र क्या करतेंगे bye तो आप देख रहे हैं इसको आप एक screenshot ले लीजिए फिर बाते करेंगे तो आप देखने आपने देखा कि यह सभी के सभी जो पुछे गए कोस्टन है और भी बहुत सारे कोस्टन है लेकिन हमने कोसिश किया कि आपको हर एक नाब बाइस क्लिएर होगा इससे अगले सेशन में जब हम लोग मीरेंगे तो हम लोग मौडल हो के पैसिज देखेंगे और डबल ऑब्जेक्स के पैसिज देखेंगे ठीक है तो आज इस सेशन के यह पर खतम करते हैं मेरते हैं अगले सेशन में आज यह रही तना हें Thank You जाहिन